तरून आईस के डिजिटल प्लाटफॉर्म पर आपका स्वागत है माइने मिच रोहित कुमार आज हम बात करेंगे दा हिंदू के एडिटोरियल्स जिसमें ये कहा गया है कि हर बुंद की गिंती करना जल जीवन मिशन से सम्मन्दित है हम सभी को पता है कि जल ही जीवन है ऐसा अकसर हम लोग को बच्पन से कहा गया है लेकिन जल का क्या महत्व है और आज कल किस प्रकार से जल का दोहन हो रहा है उससे सम्मन्दित इस सम्मपादिके में हम बात करेंगे एडिटोरियल्स में हम बात करेंगे Editorials हमारी exam के अगर point of view से देखा जाती है बहुत ही महत्तपूर्ण है क्योंकि इसमें भारत सरकार के साथ-साथ जल जीवन मिसन के बारे में भी बात की गई है तथा इससे ये कहा गया है संपादिकिये के माध्यम से कि भारत में जल का क्या स्तर है क्या महत्तव है सरकार इसके लिए क्या काम कर रही है क्या नहीं कर रही है किस प्रकार से जल का production बढ़ रहा है और सरकार को किस प्रकार के कदम उठाने चाहिए यह हमारे प्रारंभी के एक्जाम और अगर हम बात करें आप मुख परिक्षा इन दोनों के लिए बहुत ही महत्तवून रखता है चलिए एक एक करके इन सभी चीजों पर बात करते हैं सबसे पहले इस articles इस editorial के माध्यम से जो लेखक हैं यह कहना चाहते हैं हर बुंद की किंती है प्रतीक बुंद का एक महत्तव है किम्मत है हम सभी को पता है कि भारत जो है विश्व का एक कूल आबादी में 18% के हिस्सेदारी हो रखता है पहले 7.4 हुआ करता था लेकिन धीरे धीरे इसकी ब्रिधी होती जा रही है अर्थाक पूरे विश्व पतल पर अगर विश्व की रूप रेखा को देखे तो पूरे विश्व में भारत 18% आबादी के साथ इस्तित है वही पर इस आबादी के लिए मात्र जल की अगर बुनियादी धाचा की बात करे तो मात्र हमारे पास सुद्ध जल जो चार प्रतीसत मात्र सुद्ध जल या उसे आप ताजे या फ्रेस वाटर कहते हैं वो फ्रेस वाटर हमारे पास मात्र चार प्रतीसत है कितना कम है इसके पीछे कारण क्या है तो इस आर्टिकल के माध्यम से ये कहा जा रहा है खबर में सबसे महत्तोपून ये है इसलिए है कि देख सकते हैं कि भारत सरकार ने इस अपने जल जीवन मिशन के तहर जल जीवन मिशन ग्रामिन और जल जीवन मिशन सहरी दो परकार के मिशन एक ही मिशन के दो पहलू है य जल के अधिकार को मान्यता देने प्रदान करने की बात कर ये जल का अधिकार जैसे हम सभी को पता है जल जीवन के अंदर में हम सभी को पता है कि जीवन जीने का अधिकार है स्वास्त का अधिकार है और मौलिक अधिकार भी हमारे समिधान में दिया गया है fundamental rights article 12 से लेकर 35 तक म भारत के fundamental rights की बात की जाती है नागरिकों के मौलिक अधिकार की बात की जाती हमारे समिधान के अंदर में तो उस अधिकार के ताथ ये भी कहा जार है कि जल का अधिकार को भी माननेता प्रदान होनी चाहिए ऐसा क्यों इसलिए क्योंकि आप सबने article 21 पढ़ा होगा भारत के समिधान के article 21 जो life और protections of life की बात करती है है ना स्वास्त की बात करती है स्वक्षता की बात करती है तो उसमें जल भी तो आता है तो उन्होंने भारत सरकार ने इस जल के अधिकार से सम्बंदित करने के लिए कहती है कि पूरी तरह से tap water connection एक समीन बित्रन प्रदान करने का लक्ष रख रही है पूरी भारत में हर बिक्ती को स्वक्ष जल मिलना चाहिए ऐसा भारत सरकार का लक्ष है जल जीवन मिशन के तहट जल ही जीवन है है ना अगर जल ही जीवन है तो जल स्वक्ष जल मिलना चाहिए ऐसा नहीं कि वो जल जो जीवन ले ले है ना ये भी तो देखनी की जरूरत है तो जल ही जीवन है तो स्वक्ष जल की बात की जा रही है ना कि प्रदुसित जल की बात कर जा रही है वहीं पर अगर बात किया जा जैसे सदूशन हुआ, प्रदूशन हुआ, वहाँ पर भूजल का अत्यधिक उपयोग, आप सभी को पता होगा भारत में दुनिया में सबसे ज़्यादा भूजल का परियोग भारत में है, सबसे ज़्यादा भारत के द्वारा वाटर टेबल के माध्यम से पानी प्रोवाइड करवाया जाता, जिसके कारण से हमारा जो वाटर टेबल है, हमारा जो भू जल का अस्तरदीन पन नीचे गिरता जा रहा है, तो ये भी सबसे बड़ी समस्या क्या कारण है, जल के अधिकार के दुरपयोग का उजागर भी करता है, साथ-साथ में ये भी बात करता है इस आर् की कोशिस करेंगे कि वास्तवीक रूप से कि आखिर जल का अधिकार अवश्यक क्यों है तो इस पर हम बात करेंगे इससे सम्मंदित चीजों पर चर्चा भी करने वाले हैं तो यह हम देखेंगे जल के अधिकार क्यों अवश्यक है आखिर हमारे लिए जो वाटर राइट ऑफ वाटर यह इंपोर्टेंट क्यों है क्यों अवश्यक है तो सबसे पहले हम बात करें अधिकार सम्मंदित सबसे पहले अगर बात आत तो एक मानुवाधिकार की बात आती है और मानुवाधिकार का अतातपर क्या है मनुष्य का अधिकार जीवन जीने का अधिकार बेहतर रंग से रहने का अधिकार शांती पुरुवक रहने का अधिकार स्वक्षता पुरुवक रहने का अधिकार इसी की तो बात कहा जाता है त तो सयुक्त राष्ट महा सभाप जिससे आप United Nation Journal Assembly करते हैं उसने अस्पस्त तोर पर यह कहा है कि जल जल के रूप में अस्पस्त रूप से यह कहा है कि जल और स्वक्षता के मानौ अधिकार के माननेता दी जाए जल और स्वक्षता क्योंकि ज्यादा तर बिमारिया जो है जल स होती है है ना तो मानौ राष्टी राष्ट महा साभा ने कहा कि भाई यह जो जल और स्वक्षत के मानौ अधिकार की माननेता दी स्विकार किया जाना चाहिए मानौ अधिकार के पूष्टी के लिए स्वक्षता बहुत ही अवश्यक है यह हमारा मानौ अधिकार कह रहा है अ हमारे समिधान के अंदर आर्टिकल 21 में भी इस बात को कहा है। इसमें ये कहा गया है भारत में जल के अधिकार में समिधान के मूल अधिकार में ये कहा गया है कि मूल अधिकार में इसको असपस्क तरीके से लिखा नहीं गया। लेकिन लाइव टू हेल्ध की बात तो करती है लाइक टू स्वक्षता की बात तो करती है तो इसके तहत भी आये है तो संग के साथ राज्यस्तर को भी न्याले में सुरक्षितेवं अधार भुथ जल के साथ स्वक्षता के अधिकार की ब्याख्या करता है भारत के समिधान के आर्टिकल 21 में जीवन और स्वतंतरता के अधि आर्टिकल 19 से लेकर आर्टिकल 21 तक माना जाता है और उसी आर्टिकल 21 के अंदर में ये बात कही गई है कि स्वक्ष जल भी होनी चाहिए अगर स्वक्ष जीवन की बात की रही है तो जल भी उस जीवन से संबंदित है और इस ऐसा कोट में ये कहा गया कि जल ही जीवन है अगर जल ही जीवन है right to protections of the life की बात कर रही है तो आर्टिकल 21 की अंदर में ये भी आना चाहिए है ना दूसरी बात आप सभी को पता होगा कि सतत विकास लक्ष है sustainable development target की बात की जाती टोटल 17 है उसमें हमारा जो 16 जो है SDG 6 यही कहता है कि सभी के लिए जल और स्वक्षता की बाहन करता है जो कि वैश्विक राजनेतिक एजिंडा में जल स्वक्षता की बात कर रहा है तो बताइए अगर SDG बात कर रहा है मानो अधिकार की बात कर रहा है मानो अधिकार में आपका नेशनल जनल असिमली भी कह रहा है या फिर हमारे भारत के समिधान भी indirectly form अगर यह जल के अधिकार से संबंदित नियमों पर ध्यान देनी के अशकता है और जल ही जीवन को बेवस्थित करने की भी अशकता है यह संपादक महोदय इस बात पर जोर देते हुए कहते हैं यह हमारे एक्जाम के लिए अब हम सवाल उत्पन यह होता है कि भारत सरकार ने बहुत स पर जल जीवन मिशन में सबसे पहले प्योईट तो यह है कि 2-OK mission की बात की जाती है इसमें दो पहलू है पहला बात यह है कि जल जीवन मिशन ग्रामिन की बात की जाती है वही पर जल जीवन मिशन सहरी की बात की जाती है जल जीवन मिशन ग्रामिन का जो उदेश ये है कि सरकार 2024 तक ग्रामिन के जितने भी भारत के अंदर में जितने भी ग्रामिन हैं सभी घरियों में बेक्तिगत घरेलू नल कनेक्शन के माध्यम से सुरक्षित और प्रयाप्त जल उपलब्ध कराने का एक निश् जल जीवन मिशन में सहरी की अगर बात की जाती है तो उसमें कहा जाता है कि इस मिशन के तहत भारत के सभी 4378 सविधानी सावधी के सहरों में कर्यानमत नल के माध्यम से जल किया पूर्ती को एक इनिवर्सल कवरेज प्रदान करने की भी अभी कलपना की गई है ये ओल अमरुच सहर अमरुच सीटी के अनफोकस छेत्रों पर भी सीवेज सेप्टेज प्रबंदन और कवरेज प्रदान करने का बिलक्ष इसी जल जीवन मिशन के तहत किया गया है तो ये जल जीवन मिशन हमारे लिए बहुत महत्पूर्ण है लेकिन अब जल जीवन मिशन तो कार और हरियाना ने सभी घरों में 100% कनेक्टिवीटी का एक लक्ष हासिल अल्रेडी कर चुका तो ये सफलता है लेकिन सफल तब माना जाएगा जब भारत सरकार भारत के जो 2800 राज्य और बाकी के जितने भी नौव ये आठ जो केंदर सासित प्रदेश है उन सभी मों 100% नल कन कनेक्टिवीटी के लक्ष को हासिल कर लेता है तो ये हमारा जल जीवन मिशन सफल हो जाएगा फिलहाल अगर प्रदर्शन की बात करें तो गोवा तेलंगाना और हरियाना के सभी घरों में 100% नल कनेक्टिवीटी का लक्ष हासिल अल्रेडी कर चुका है लेकिन अगर वही ब प्रतीसत घरों में नल-जल connection का प्रदान किया तो ये वी एक सफलता कहा जा सकता है परंतु ये अधूरा है परंतु ये अधूरा है चलिये ये सुम्हें इन सभी चीजों तथ्यों पर बात कर रहे हैं सबसे प्रमुक बात ये की इसमें जब रिपोर्ट जारी किया गया दे इने रिपोर्ट जारी किया औरिस रिपोर्ट के माध्यम से तीन तत्तों और नहों ने observe किया सबसे पहला बाल तो यह है कि इस रिपोर्ट के माध्यम से उन्हों ने कहा कि भारत में लगबक 62 प्रतिषत ग्रामिन परिवारों के पास अपने परिशर के भीतर पूरी तरह कर्यानवत नल जल कनेक्शन मौजूद है अर्थात अभी 100 प्रतिसत तो नहीं लेकिन 62 प्रतिसत जो है उनके पास जल कनेक्टिविटी है मतलब कर सकते हैं कि प्रती बेक्थी प्रती दीन कम से कम 55 लीटर जल की छमता होनी चाहिए ऐसा केंद्रिय के जल संसाधन मंत्राले का रिपोर्ट कहता है वही पर इस रिपोर्ट ने इस बात पर भी जोड़ दिया है कि याधु पी रिपोर्ट में क्लोरें शदूशन के एक संबंधित समश्या का भी उलेक किया गया है कि जल तो उपलब्द है लेकिन जल में जो लवन है अनेस्ट अन्तत है जो हमारे शरीर के लिए हानिकारक हो शकते हैं जैसे वो उसको भी इस रिपोर्ट के माध्यम से प्रदसित किया गया है तो उन्हेंने कहा किया कि क्लोरिन संदूशन का एक संबंदित समस्या भी इस केंद्रिय जल संसाधन ने इसे मिरूपित किया है वही पर ये भी कहा गया कि हलाकि जल के नमूने को 93% जीवानू शंबंदित संदूशन से कथित रूप से मुक्त है अर्थात आप कर सकते हैं 93% जो है जल प्रदूशन जो पे योग्य जल है वो मुक्त है है ना अधिकांज जो है आगनबाडी केंद्रों और अस्कूलों के असिस्ट क्लोरिन की मातरा अनुमैशीमा से अधिक थी और ये अनुयुक्त अस्थानिय ग्रहन के संकेत को दे सकता ह है ऐसा रिपोर्ट के जरिये हमें पता चलता है है ना ये किंद्रिये जल संसादन मंत्राले का रिपोर्ट है है ना अब सवाल उत्पन ये होता है वह होद है कि आप सबने तो देखा कि संबादक महदे हर पहलू पर बेहतर तरीके से बात कर रहे हैं लेकिन एक समस्या संबंधित बहुत सारी चुनोतियां है जो कि सरकार के साथ-साथ जनता और नागरी को इसको फेस कर रही है directly और indirectly परत्यक्ष और अपरत्यक्ष तोर पर सबसे बड़ी चुनोति कि अगर बात देखा जाए भारत के अदर में जल्द संसाधन में अगर देखा जाए तो सबसे पहली समस्या है भू जल्द संसाधन का गिरावट जिस प्रकार से भारत के अंदर में भू जल्द संसाधन का गिरावट हो रहा है हमने कहा कि विश्व में सबसे जादा भू जल का दोहन भारत के अंदर में किया जाता है और भारत इसका परियोग क्रिसी के लिए करता है सबसे बड़ी बात तो ये है है ना तो सबसे पहला समस्या भारत के अंदर में है आपका भू जल संसाधन का गिरावट अस्थर और दू आ रही है और चौथा जो है कुशल अवसिस्ट जल प्रमंदन का अभाव ये चार सबसे प्रमुख मुद्दे हैं ये चार सबसे प्रमुख जल संसाधन से संबंदित चुनौतियां हैं जिसे भारत सरकार को निप्टारा करने की अवर सकता है ऐसा हमारे संपादक महोदय करते ह है ना तो सायद आपका जो प्रशन का उत्तर बहुत ही ब्यूटिफाई हो सकता है चलिए एके करके इन सभी चुनौतियों पर बात करते हैं सबसे पहले भू जल संसाधन का गिरावट अस्थर की बात करते हैं ये देखिए आप भू संसाधन का गिरता अस्थर को लेकर काफ होता है परंतु आज ये चिंता का जो एक तरीके से आपका सकते हैं कि जिस प्रकार से तीवरस सहरी करन हो रहा है जिस प्रकार से तेजी तरह से और बनाई जेशंज हो रहे हैं उससे और नियंत्रित भूजल का निकासी के कारण जो है ये मुल्लेवान संसाधन दीन पर दीन नीचे गिरता जा रहा है ये बहुत ही चिंता का विशाय आप ये देख सकते हैं कि तीवर सहरी करन से प्रेरित आनियंतरित भूजल निकासी के कारण इस मुल्यवान संसाधन में काफी गिरावट आ रहे हैं वही पर आप खास करके उत्तर पक्षिम भारत की अगर बात किया ज अस्थान और ये इसमें उत्तर पच्षिम भारत के अधिकांस भागों में अब भूजल जमीनी अस्तर सौ मीटर से भी नीचे चला गया है मतलब का सकते हैं कि वर्तमान में तो ये है वर्तमान में निकासी दर की बात करें दरभारी रने वाले भविश्च में ये चला जाए दी है कि भूमी अचानक से धीरे धीरे नीचे धस सकती है जिसे भूमी औतल या लैंड सबसलाइडिंस भी इसको रूप में जाना जाता है तो ये भू अस्तल गिरने के बहुत सारे काना आप देखिए वाटर टेबल कैसे नीचे जा रहा है अनकनफाइंड अक्वाफायर है लेक के कारण है न फिर कले आता है उसके बाद क्या होता है कनफाइंड अक्वाफायर अब ये पानी खतम हो जाएगा पूरा क्ले क्या चला जाएगा नीचे चला जाएगा ये भी नीचे धस जाएगा परिनाम ये होगा कि लैंड स्लाइडिंग आपको देखने को मिल सकता ह तो यह समस्या यहां पर आपको देखने को मिलता है दूसरी सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट है जिस प्रकार से जल का प्रदूशन बढ़ रहा है जल प्रदूशन भी हमारे लिए एक बहुत बड़ी समस्या है क्योंकि हम जल का उपयोग करते हैं और जल से ही सारी बीमारी जन को डेड रिवर घोसित कर दिया गया है ना बाकी तो यह आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से जल का प्रदूशन जो है बढ़ रहा है किसके माध्यम से भाई घरेलू अद्योगी खनन अवसिष्ट के मात्रा जल की निकायों में हम लोग बहा देते हैं जिसके कारण से जल ज फूड वेब है और फूड चेन है वो विशेश रूप से सबसे ज़्यादा आपको प्रभावित होते हैं खास करके जो जल प्रसिस्तिती तंत्र है वो भी पूरी तरीके सिन्द आपको नकरात्म कुरू से प्रभावित होता है तो यह बढ़ता जल प्रदूशन के कारण ही एसी स्तिती हमारे हां उत्पन होती है यह जल प्रदूशन के कारण तो इसके लिए भी एक चिंता की बात है तीसरा सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि जलवाई परिवर्तन आप सभी को पता है कि किस प्रकार से जलवाई में परिवर्तन देखने को मिल रहा हर साल ए ठंड में अत्यधिक ठंड गर्में अत्यधिक गर्म आपको देखने को पैटर्ण में काफी बदलाव आ रहा है जिसके कारण से समुद्र अस्तर में भी ब्रिधी हो रही है है आपके बहुत सारे ग्लेसिर मेल्ट हो रहे है नदी का जल अस्तर भी ब्रिधी हो रहा है तेज हो गई है जिससे बादल अधिक भारी मात्रा में बल रहे और जब बादल अधिक भारी मात्रा में बढ़ेगा तो परिनाम यह होगा कि ब्यापारिक पैटर्न में बादलों का अधिक भार नहीं हो पाएगा जिसके कारण से अत्याधिक बारिस होगी जिसको आप आपकी क क्लाउड ब्रस्ट भी कहते हैं इस घटना को या अत्याधिक वर्षा या बादल फटने की घटना भी कहा जा सकता है जैसे बाढ उत्राखन में आपने देखा होगा फ्लेस फ्लॉड की भी स्थिति बहुत जादा देखने को अक्सर मिलती है तो यह सब जाल्वाई परिवर्थ है कुशल अवसिस्ट जल का प्रमंधन का आभाव हमारे हाँ जो management है water management की अगर हम बात करें एक तरीके से एक efficient नहीं है कुशल अवसिस्ट जल प्रमंधन का आभाव भारत देश के अंदर में है भारत में जो जल संसाधन की जो कम आपूर्ती के साथ-साथ और शक्षम अवसिस जल प्रमंधन को देखा गया आर्थी कुपियों कर सकने वाले देश में चमता की कमी है बहुत सारा परिनाम यह अभी केंद्रिये प्रदूशन नियंतरन बोर्ड ने एक रिपोर्ट मार्च 2021 में प्रकासित की थी और इस रिपोर्ट के अनुसार से ये कहा था कि भारत की वर 27.3 प्रतिसत आप उसका उपचार करें जल का और 18.6 परसेंट आप उपचार करें सीवेज का तो इसके कारण से अफसिष जल प्रबंदन का अभाव की कमी तो हो अभाव तो होगी अधिकान सीवेज उपचार से यंतर जो है अधिक्तम चमतापकार नहीं कर सकता है और नियं इंपदिन बढ़ता जा रहा है अब चली बात करते हैं लास्ट पॉइंट निसकर्ष पर बात करते हैं कि क्या हुआ निसकर्ष में ये कहा प्रश्णों के उतर में आप इस चीजों को लीक सकते हैं सबसे पहला क्राम तो ये होगा कि आपको भी केंद्रिकृत जल उप्योग audit कराना होगा decentralization आपका water need का audit कराना होगा भारत में एक समर्पित जल उप्योग audit तंत्र बनाने किया हो सकता है जिसके माध्यम से जो है जागरुपता की कमी है अती परियोग जल निकाय प्रदूशन के कारण अस्थानी अस्तर जल बित्रन प्रणाली इन सभी चीजों को मध नजर रखते हुए आप भी केंद्र की जल उप्योग audit किया शकता है ताकि और दूसरा सबसे बड़ा है अस्थानी कृत्य जल संसाधन प्रमंदन की विवस्था होनी चाहिए जैसे कि जल जीवन मिर्षन की भूमिका जो है दोहरे दृष्टी कोन से देखा जाना चाहिए ज जानों के स्वस्थ जीवन की कल्पना तभी हो सकती है जब वह जल के स्वस्थ जीवन के साथ सामानजस से अस्थापित कर सके तो यह संपादक के माध्यम से जल जीवन मिशन पर जोड़ देने की बात कही जा रहे यह हमारे एक्जाम के लिए बहुत ही महत्तपूर्ण हो सकत और ऐसा प्रस्ण जो है मुख परिक्षा और प्रार्यम्भीक परिक्षा में पूछे जा सकते हैं तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं फिर से दुसरे वीडियो में तैंक यू बेनी मच धन्यवाद इस चैनल को सस्क्राइब जरूर करें